Welcome back guys in another video. तो गाइस आज की इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं कक्षा दसवीं का जो दो हज़ार इक्कीस में अर्धवार्षिक परीक्षा पेपर होने वाला है विषय गणित का, उसके लिए गाइस एक मॉडल पेपर। जी हाँ गाइस, इस वीडियो में हम बात करेंगे एक बेहद ही मोस्ट I am P question से भरे हुए मॉडल पेपर के बारे में, जिससे गाइस यदि आप तैयार कर लेते हो तो आप इजीली पचास से सेवेंटी नंबर, पचास से सत्तर नंबर गाइस आप बड़ी ही आसानता, बड़ी ही सरलता के साथ पचास से सत्तर नंबर ला सकते हो यदि आप जस्ट इस क्वेश्चन पेपर को सॉल्व करते हो। तो गाइज आपको दो हज़ार इक्कीस का अर्धवार्षिक परीक्षा पेपर वैसे गणित का एग्ज़ाम देने जाने से पहले इस पेपर को बहुत ज़्यादा अच्छे तरीके से तैयार कर लेना है, उसके बाद ही आपको पेपर देने जाना है, जिससे गाइज आप बहुत ज़्यादा अच्छे मार्क्स अचीव कर पाओगे अपने हाफ ईयरली यानी अर्धवार्षिक परीक्षा पेपर में विषय गणित की। तो गाइज आपको वीडियो को अभी लाइक कर देना है और अपने सारे के सारे फ्रेंड के साथ शेयर कर देना है। साथ ही चैनल पर पहली बार आ रहे हो सब्सक्राइब कर लो, क्योंकि आपको क्लास टेंथ का इसी प्रकार से सभी सब्जेक्ट का स्टडी मटेरियल और पेपर इस चैनल पर प्रोवाइड किए जाएंगे। तो गाइज हम चेक करते हैं क्वेश्चन। तो अर्धवार्षिक परीक्षा दो हज़ार इक्कीस बाईस कक्षा दसवीं विषय गणित, पहला क्वेश्चन देखें जो कि है बेहद ही मोस्ट I am P. तो वो है किसी पूर्णांक m के लिए समपूर्णांक निम्न स्वरूप का होगा। तो यदि पूर्णांक m है तो समपूर्ण समपूर्णांक जो है वो किस स्वरूप का होगा? तो छात्रों सम यानी टू, और यहाँ से आप कनेक्ट कर लो टू एम, ठीक है। किस मतलब किस आ, किस स्वरूप का होगा? तो वो होगा टू एम के स्वरूप का। Then next question है, यदि a x square plus b x plus c द्विघात बहुपद के शून्यक ए बराबर जीरो है तब तब क्या होगा? c तथा a का समान चिन्ह होगा, यानी कि c plus में है तो a भी प्लस में होगा, यदि c minus में है तो a भी माइनस में होगा। उसके बाद छात्रों तीसरा क्वेश्चन देखें तो समीकरण two x plus three y बराबर पाँच में यदि y बराबर माइनस सात हो तो x का मान होगा। यदि y बराबर सात है समीकरण में तो हम x का मान निकालेंगे सूत्र को रख के, है ना। आपका थर्ड की फोर्थ चैप्टर का क्वेश्चन है। तो आपका जो आंसर आएगा छात्रों वो होगा बी, यानी कि ऑप्शन नंबर बी तेरह आपका उत्तर आएगा। तो छात्रों आपको सॉल्व खुद से करना है क्वेश्चन, जिससे आपकी तैयारी बहुत ज़्यादा अच्छे से हो जाए, और यदि पेपर में यही क्वेश्चन या इसी टाइप के दूसरे क्वेश्चन आए तो आप बहुत अच्छे से हल कर लो। तो सॉल्व आप खुद कर लेना, बाकी हम आपको आंसर बता देते हैं, ठीक है। Then fifth question देखेंगे, सॉरी फोर्थ क्वेश्चन, यदि वन अपॉन टू यानी एक बटे दो द्विघातीय समीकरण x square plus k x multiply पाँच बटे चार बराबर जीरो का एक मूल रूप है तो k का मान है। तो यदि आप इस क्वेश्चन को देखोगे, सॉल्व करोगे, आपका आंसर आएगा सॉरी गाइस आपका आंसर आएगा फोर्थ क्वेश्चन में ए, ऑप्शन नंबर ए यानी कि दो, ठीक है, आपका दो आंसर आएगा, तो आप सॉल्व करके देख लेना। उसके बाद क्वेश्चन नंबर पाँच देखें, यदि ए पी का सर्वांतर पाँच है तब ए एटीन यानी ए अठारह माइनस ए पंद्रह का मान क्या होगा? तो इसका जो मान होगा वो होगा सी यानी कि ऑप्शन नंबर पच्चीस वाला आंसर करेक्ट हो जाएगा आपका। Then छठवां क्वेश्चन, बारह और अठारह के एच सी एफ और एल सी एम का अनुपात होगा, तो वह अनुपात होगा एक अनुपात छः। इसके बाद आपका सातवां क्वेश्चन है, x square minus two x minus eight के शून्यक होंगे, तो आपके जो इसके शून्यक आएंगे वो आएंगे चार कॉमा दो, ठीक है। सातवें का उत्तर क्या होगा आपका बी। Then आठवां जो क्वेश्चन है तो आठवां है x square minus sorry x minus y बराबर दो तथा एक्स प्लस फोर का हल है, तो इसका जो हल आएगा वो होगा तीन और एक, ठीक है। Then next next question guys, sorry यहाँ पर तीन और एक नहीं आएगा आपका, सर आठवें क्वेश्चन का आंसर है ए यानी कि तीन और पाँच। बाकी आपको सॉल्व करके क्वेश्चन नंबर एट के आंसर को कंफर्म कर लेना है, ठीक है। तो आपको राइट आंसर पता है तब कमेंट भी कर सकते हो। इसके बाद क्वेश्चन नंबर नाइन देखें, द्विघात समीकरण x square minus four x plus four बराबर जीरो के विभेदकर का मान होगा, तो वो है आपका सी वाला सही जीरो। दसवां क्वेश्चन, यदि ए पी यानी कि एरिथमेटिक प्रोग्रेशन में यदि d is equal to minus four n is equal to seven एवं ए एन बराबर चार है तो ए का मान होगा। तो गाइस आपका जो दसवीं में आपका उत्तर आएगा वो आएगा ऑप्शन नंबर डी सही, यानी कि आपका अट्ठाईस आंसर हो जाएगा, ठीक है, क्वेश्चन नंबर टेन पे। इसके बाद हम नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं, तो वो है आपका ग्यारहवां, किन्हीं दो ए तथा बी धनात्मक पूर्णांकों के लिए जहां ए बराबर पी क्यूब क्यू स्क्वायर तथा बी बराबर पी क्यू क्यूब है तथा ए तथा बी का मान का एच सी एफ होगा, तो वो होगा आपका ग्यारहवें का उत्तर बी यानी पी क्यू स्क्वायर। एंड बारहवां क्वेश्चन देख सकते हैं, उसका आंसर होगा आपका ए यानी कि तीन। तेरहवां क्वेश्चन का आपका उत्तर होगा A B A B is equal to B यानी कि आपको ए बी सी यानी कि आपको टिक करना है ऑप्शन नंबर डी। चौदहवां क्वेश्चन देख सकते हो, चौदहवें का आपका उत्तर आएगा क्वेश्चन नंबर फोर्टीन का गाइस आपका आंसर होगा टू कॉमा टू यानी कि दो कॉमा दो। Then पंद्रह क्वेश्चन गाइस आप देख सकते हो, और जो पंद्रहवें क्वेश्चन का आंसर आएगा वो आपका होगा छात्रों ऑप्शन नंबर सी करेक्ट यानी कि तैंतालीस, ठीक है। इसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन देखें तो वो है क्वेश्चन नंबर टू में सत्य असत्य लिखिए, तो आठ नौ पच्चीस का एच सी एफ आठ नौ पच्चीस का एच सी एफ पच्चीस होगा, तो जी असत्य है, ठीक है, आपका जो जाएगा इनकरेक्ट। Then द्विघात समीकरण के अनेक हल हो सकते हैं, तो सत्य है। द्विघात समीकरण के वास्तविक मूल होने के लिए d बड़ा होना चाहिए जीरो से, तो आपका तीसरे का उत्तर गाइस आपका सत्य हो जाएगा, चौथा भी सत्य होगा और जो पांचवा होगा वो पांचवा असत्य होगा, ठीक है।
Then question number third है आपका, रिक्त स्थानों की पूर्ति करें। तो फर्स्ट, सेकेंड, थर्ड और फोर्थ, फिफ्थ क्वेश्चन देख सकते हो। तो A B C A P में होंगे यदि ए बी बराबर A plus B sorry A plus C, तो इसके बटे में आएगा आपका दो, ठीक है, A plus C upon two होगा। यदि वाई एक्स का एक गुणज है तब एक्स तथा वाई का एल सी एम होगा, तो वो होगा आपका X Y. Okay, then question number third, यदि द्विघात यदि बहुपद x square plus a one x plus b के दो शून्य दो तथा माइनस तीन है तो ए प्लस बी होगा, तो आपका थर्ड का आंसर आएगा माइनस सिक्स। फोर्थ का आंसर कैसे आप देखोगे तो फोर्थ का आंसर आएगा ए बी, ठीक है, ए बी बराबर बी सी, सॉरी गाइस आप चेक कर सकते हो, आपका फोर्थ का आंसर आएगा ए अपॉन we बराबर B plus C, B upon C is not equal to C upon C, ठीक है। Then question number fifth है, तो आप फिफ्थ के क्वेश्चन देख सकते हो, इसका आंसर आएगा आपका तीन comma zero. Question number four देख सकते हो, चौथा, तो इसमें आपको सही जोड़ी का मिलान करना है। तो जो क्वेश्चन नंबर फर्स्ट है इसका आपका आंसर आएगा सी, यानी कि डी बराबर चार। दूसरे का जो है उत्तर होगा वो होगा डी बराबर दो। थर्ड क्वेश्चन का आपको उत्तर होगा डी बराबर दो बटे तीन। फोर्थ हो जाएगा आपका एंड फिफ्थ हो जाएगा आपका बत्तीस, ठीक है। इसके बाद आपको प्रश्न क्रमांक पाँच से नौ तक में से कोई भी तीन प्रश्न हल करने हैं, तो आपको सभी हल करने हैं क्योंकि आपकी प्रैक्टिस के लिए हैं क्वेश्चन। तो आपको बहुत अच्छे से तैयार करके पेपर देना जाना है, जिससे आप अच्छे से अच्छे नंबर अचीव कर पाओगे अपने अर्धवार्षिक परीक्षा पेपर पे। तो वीडियो को लाइक करना मत भूलना, सारे के सारे फ्रेंड्स के साथ और ग्रुप में वीडियो को शेयर कर देना, ठीक है। तो आप क्वेश्चन देख सकते हो, जैसे संख्या आठ सौ सड़सठ एवं दो सौ पचपन का एच सी एफ कितना होगा। सिक्स क्वेश्चन देख सकते हो वीडियो को पॉज करके, सेवन्थ एंड एट्थ क्वेश्चन, ठीक है। नाइन्थ क्वेश्चन, सर्वांतर श्रेणी समांतर श्रेणी नौ पाँच एक माइनस तीन का दसवां पद ज्ञात कीजिए। Then guys आप दसवां क्वेश्चन देख सकते हैं वीडियो को पॉज करके, ग्यारहवां, बारहवां, ठीक है, तेरहवां भी आपके सामने है। Then चौदहवां क्वेश्चन देख लो, दो अंकों वाली कितनी संख्याएं तीन से विभाज्य हैं, पंद्रह देख सकते हो। Then सोलह, then सत्रह, then अठारह, उन्नीस। बेहद ज़्यादा आपकी तैयारी के लिए हैं, तो आपको तैयार कर लेना है सारे के सारे क्वेश्चन और तैयार करके पेपर देने जाना है। तो आप देख सकते हो बाईसवां क्वेश्चन, बाईस में आपका डायग्राम भी आप देख सकते हो। इसके बाद ट्वेंटी थ्री जो क्वेश्चन है वो आप देख सकते हो, twenty four and twenty five, ठीक है।
Then छात्रों इसके बाद देखें तो आपका छब्बीसवां क्वेश्चन आपके सामने है, छब्बीस, सत्ताईस, अट्ठाईस, उनतीस, तीस एंड इकतीस। तो ये भी आपके लिए तैयारी करने की बहुत ज़रूरी है, तो आप तैयार कर लेना, ठीक है। सो गाइज आपको वीडियो अच्छी लगी हो तो वीडियो को लाइक, शेयर एंड चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलना। पीडीएफ जो है तो पीडीएफ गाइज आपको टेलीग्राम ग्रुप में मिल जाएगा और उसकी लिंक है डिस्क्रिप्शन पे, तो आप टेलीग्राम ग्रुप भी ज्वाइन कर लो। ओके, तो आप सारे सारे क्वेश्चन देख चुके होंगे, ठीक है। अभी करते हैं वीडियो को क्लोज। साथ ही साथ नेक्स्ट वीडियो को जो भी नेक्स्ट वीडियो है नेक्स्ट टॉपिक पे वो आपको जल्द से जल्द मिल जाएगी, तो चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा।